Stitching repairing and more में मैं संदीप आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, ये Bag Closer Machine है, उसमें कितने टाइप की Allen Key use होती है। हमारे बहुत सारे सब्सक्राइबर हैं जिनकी रिक्वेस्ट आई है कि bag Closer Machine में कितने टाइप की Allen Key use होती है और कहाँ कहाँ पे यूज़ होती है। तो आज आपको सभी डिटेल देने वाला हूँ। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं एक, ये दो और ये तीन, ये कवर खोल देता हूँ ताकि आपको पता चले कौन सी Allen Key कहाँ पे लगेगी। तो देखिए दोस्तों, मैंने मशीन का कवर या आगे का फेस कवर सभी खोल दिया है। अब आपको Allen Key की डिटेल देता हूँ मैं। देखिए दोस्तों, Bag Closer Machine में ये पांच प्रकार की ही Allen Key use होती है। ये सबसे मोटी है, उसके बाद एक छोटी साइज़ और ये उससे छोटी। एक बात बता दूं, Allen Key की साइज़ जो होती है वो एम एम में आती है। उसकी ये थिकनेस जो होती है, ये थिकनेस मोटाई बोलते हैं, वो एम एम में होती है। दो एम एम, तीन एम एम, पाँच एम एम, सात एम एम, अलग अलग साइज़ होती है। तो अगर आप कोई भी Bag Closer Machine है उसकी Allen Key ख़रीदना चाहते हैं तो जहाँ पे Bag Closer Machine का सामान मिलता है वहाँ पे जाके आप बोलेंगे कि हम मुझे Bag Closer Machine की Allen Key का सेट चाहिए, तो आपको वो पूरा सेट दे देगा। आप अगर कोई भी सिंगल Allen Key लेने जा रहे हैं तो उसके लिए दोस्तों एक बात आपको बता दूं, देखिए ये जो Allen Key का स्क्रू है, देखिए ये कोई भी सिंगल Allen Key लेने जाएंगे तो आपको Allen Key का स्क्रू अपने साथ ले जाना है। देखिए आप अपने साथ Allen Key का कोई स्क्रू ले जाएंगे तो सामने वाले को और आपको बहुत दिक्कत नहीं होगी। देखिए ये Allen Key का स्क्रू और ये उसकी Allen Key, देखिए ये यहाँ पे फिट हो गई। तो किसी भी Bag Closer Machine में ये पांच प्रकार की ही Allen Key use होती है। ये पूरा सेट आता है, अलग-अलग लेना चाहते हो तो ले सकते हैं, लेकिन आप सेट लेंगे तो पूरा सेट आ जाएगा। आप कितने में आता है प्राइस बताऊँ तो आप आपको सौ रुपये से डेढ़ सौ रुपये या उससे कम में भी ये पूरा सेट मिल जाएगा। अब मैं आपको बताता हूँ कौन सी Allen Key कहाँ पे यूज़ होगी। ज़्यादातर देखिए ये सबसे पतली Allen Key है, ये Allen Key ज़्यादातर यूज़ नहीं होती। एक दो तीन चार यही Allen Key सभी जगह यूज़ होती है। कौन सी कहाँ पे यूज़ होती है चलिए मैं बताता हूँ। देखिए ये मैं Allen Key यहाँ पे रखी हुई है, वो आपको उठा के कौन सी कहाँ पे यूज़ होगी मैं बता रहा हूँ। देखिए सबसे पहले ये जो बड़ी Allen Key है वो कहाँ पे यूज़ होती है। देखिए ये Allen Key पूरे मशीन में एक जगह पे यूज़ होती है। कहाँ पे मैं बताता हूँ, याद रखिएगा सबसे बड़ी है। देखिए ये हैंडल वाला जो मशीन है उसमें ये हैंडल जहाँ पे लगता है, देखिए ये Allen Key यहाँ पे फिट हो गई, एक दो तीन और ये चौथा, ये चार जो स्क्रू है वो फिट करने के लिए ये Allen Key use होती है। सबसे बड़ी Allen Key है ये, और ये चार स्क्रू फिट करने के लिए यूज़ होती है। और कहीं पे ये Allen Key use नहीं होती। ये एक बात हो गई। अब दूसरी मैं आपको बता दूं तो ये सबसे बड़ी मैंने आपको बता दिया, इसके साइड में रख देता हूँ। उसके बाद ये Allen Key, ये उससे थोड़ी मोटी है। देखिए आप थिकनेस के बारे में पूछेंगे, आपको पांच Allen Key का पूरा सेट मिलता है, तो मैं आपको थिकनेस बताऊंगा उसको कोई मतलब नहीं बनता है, क्योंकि थिकनेस नापने के लिए उसका मशीन आता है, तो इसमें थिकनेस का कोई पॉइंट रहता नहीं है। आपको पूरा सेट मिल जाएगा, वो आपके लिए इनफ है, आप वो यूज़ कर सकते हैं। देखिए ये जो Allen Key है वो कहाँ कहाँ पे यूज़ होगी, एक यहाँ पे देखिए ये केम है, ये केम के सभी स्क्रू में यूज़ होती है। देखिए ये केम के जो तीन स्क्रू आते हैं, देखिए ये एक, ये दो और तीन, ये केम में यूज़ होती है। दूसरी एक यहाँ पे देखिए ये जो स्क्रू है, देखिए ये यहाँ पे फिट हो गई, ये यहाँ पे दो दो जगह यूज़ होती है, एक केम का जो बड़े स्क्रू आते हैं और दूसरा यहाँ पे, ये दो जगह में यूज़ होती है। और एक बात बता दूँ दोस्तों, ये जो Allen Key है वो केम के स्क्रू में यूज़ होती है, और उसके अलावा देखिए ये मशीन के नीचे जो प्लेट लगती है, देखिए बैठक जो है वहाँ पे भी ये यूज़ होती है। देखिए ये हो गई, वहाँ पे भी ये यूज़ होती है। तो दो जगह ये यूज़ होती है, एक केम के स्क्रू में, एक यहाँ पे, और तीसरा वो प्लेट वाला मशीन जो आता है मैंने दिखाया उसमें। सबसे इम्पोर्टेंट ये है, ये कहाँ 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 पे यूज़ होती है मैं बताता हूँ। देखिए सबसे पहले दोस्तों ये जो पुली है ये रहा, देखिए ये पुली के यहाँ पे स्क्रू है, उसमें ये यूज़ होती है। ये एक हो गया। दूसरा देखिए दोस्तों, देखिए ये सुई का जो सलिया है यहाँ पे ये पॉइंट है, उसके लिए भी ये Allen Key use होती है। ये हो गया दूसरा। तीसरा दोस्तों देखिए ये जो लूपर का होल्डर है वहाँ पे ये रहा, देखिए लूपर का होल्डर जो है वहाँ पे भी ये तीसरी Allen Key use होती है। देखिए यहाँ पे ये हो गई। उसके बाद देखिए ये हमारी पूरी संतरी का जो दागिना है वो संतरी का दागिना में यहाँ पे दो स्क्रू दिए गए। देखिए यहाँ पे भी ये यूज़ होती है। ये मैंने बता दिया आपको, ये तीनों थी। तो ये मैंने इसका यूज़ क्या है वो बता दिया। अब बची है दो, ये सबसे पतली और उसके बाद ये थोड़ी मोटी है जो, देखिए इसका यूज़ कहाँ कहाँ पे होता है। देखिए सबसे पहले ये मोटर है, देखिए मोटर की जो पुली है उसमें भी Allen Key use होती है। देखिए एक यहाँ पे यूज़ होती है, ये मोटर की पुली है, यहाँ पे ये पॉइंट दिया गया है, यहाँ पे एक यूज़ होती है। दूसरी आपको बता दूं, देखिए ये संतरी का दागिना है, यहाँ पे भी एक Allen Key दी गई है। देखिए तो ये दूसरे नंबर की जो आती है वो यहाँ पे यूज़ होती है। ये हो गया, इसका यूज़ एक और यहाँ पे भी है, देखिए ये। उसके बाद ये प्रेशर का जो सलिया है उसके लिए यहाँ पे भी यूज़ होती है। देखिए ये दो पॉइंट। और उसके बाद सबसे लास्ट में ये मशीन का प्रेशर फुट है, उसमें यहाँ पे ये यूज़ होती है। अब ये सबसे पतली है, उसका क्या यूज़ है मैं आपको बता दूं। अगर हमें ये मशीन का, देखिए दोस्तों, ये सुई का जो सलिया है वो सलिया कभी आपको एडजस्ट करना हो तो ये सबसे पतली जो है वो यूज़ होती है। इससे आप ऐसे घुमा घुमा के सलिए को बाहर निकाल सकते हैं, या फिर थोड़ा अंदर बाहर एडजस्ट करना हो तो इससे कर सकते हैं। तो दोस्तों ये मैंने आपको बता दिया कि bag Closer Machine में एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये पांच Allen Key use होती है। उसके अलावा टूल्स में ये जो हमारा डिसमिस है, फिर ये हो गई हथौड़ी, ये सब जो नॉर्मल टूल्स हम यूज़ करते हैं डेली repairing में, सब में यूज़ होती है। तो दोस्तों ये था वीडियो bag Closer Machine में कितने टाइप की Allen Key use होती है। देखिए मैं आपको एक बात क्लियर बता दूं, अगर मैं आपको थिकनेस बताऊंगा कि दो एम एम, तीन एम एम, और आप ये थिकनेस के हिसाब से अगर Allen Key ले आओगे तो कई बार होता है कि वो ये जो स्क्रू है उसमें प्रॉपर फिट नहीं बैठती है। तो सबसे बेहतर है कभी भी जाइए Allen Key लेने तो ऐसा सैंपल साथ में ले जाइए, तो आपको बहुत इजी पड़ेगा। पाँच से ज़्यादा ये जो पांच Allen Key है उससे ज़्यादा छठी Allen Key bag closure machine में यूज़ होती नहीं है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.